Good morning stu good morning student standard seven chapter three हमने दो चैप्टर तो आपको पढ़ा लिए ये तीसरा चैप्टर है। तो स्टूडेंट आपने आपको वर्कबुक नोटबुक कंप्लीट करनी है। तो पहले, पहला और दूसरा दूसरा चैप्टर आप वर्कबुक नोटबुक में कंप्लीट कर देना। आपको एक वीक के अंदर आपको स्कूल में देने आना पड़ेगा। तो चलो चैप्टर थ्री उसका लेखक नाम है कुत्ते की वफादारी। तो लेखक का नाम है लल्लू भाई रबारी। प्रस्तुत कहानी में लेखक ने अपने स्वामी के प्रति जानवर की वफादारी को उजागर किया किया है। कभी कभी जल्दबाजी में काम करने वाले से पछता, पछतावे, पछतावा पछताने को नौबत आ जाती है। लेखक ने यह बात कुत्ते और बन, जो की इस कहानी में माध्यम से बताया है। उत्तर गुजरात में पाटन ज़िले में राधनपुर नाम एक जिला, छोटा सा नगर है। वहाँ एक तालाब है जिसमें, जिसके तट पर एक पर एक कुत्ते की समाधि है। समाधि और वह भी कुत्ते की, वह जानकर आश्चर्य होगा। उसके पीछे एक सुंदर, एक हृदय को हिला देने वाली एक कथा है। तो देखो ये लेसन में देखो कुत्ता कितना वफादार होता है। आदमी तो नहीं वफादार होता, लेकिन कुत्ता कितना जानवर होकर भी कितना वफादार हुआ। लेकिन उसने उसकी वफादारी को देख, बिना देखे बिना वो उसके जो सेठ होते हैं वो तो उसने उसे मार दे, मारते हैं। क्यों मारते हैं तो हम देखते हैं। चलो, पुराने ज़माने में व्यापार का सामान लाने ले जाने का काम बंजोर करते थे। बंजारे मतलब एक बंजारा था, वह अपने ऊँटों पर गाँव का माल सामान लाद कर, कर शहरों में वो ले जाता था। वहाँ से मिश्री, गुड़, मसाले आदि भरकर गाँव तक ले आता था। लाखों का व्यापार था उसका, इसलिए लोग उसे लाखा बंजारा कहते थे। हाँ, तो एक बंजारा था तो वो क्या, वो बाहर शहर में कुछ लाद कर लेके सामान लेके जाता, उसे बेच के उसे वो मिश्री, गुड़, मसाले आदि के लिए खाने पीने की चीज़ें भर कर गाँव में, गाँव तक ले आता। लाखों व्यापार में उसका अच्छा व्यापार चल रहा था, इसलिए लोग उसके ला, लाखा बंजारा कहते। क्यों उसे लाखा बंजारा की, उसकी उसका व्यापार लाखों में चल रहा था, इसलिए वो उसको लाखा बंजारा कहते हैं। लाखा के पास एक सुंदर कुत्ता था। कुत्ता बड़ा वफादार था। उसके बाद एक कुत्ता था, वो बड़ा वफादार था। रात को वह बन, बंजारे के पड़ाव की रखवाली कर रहा था। कि बंजारे के पास बाहर जाए लेके वहाँ वो बाहर बेचने जाए तो वो, वो ऊँट लेके जाता, उस पर सब सामान लेके। लेकिन जो रास्ते में कहीं रुकना पड़े तो उसका वो तंबू बना के रहते थे और बाहर वो कुत्ता था उसकी रखवाली करता था।
रात को वह बंजोर वो पड़ाव पड़ाव की रखवाली करता था। अगर चोर लुटेरे पड़ाव की तरफ आते दिखाई देते तो वो कुत्ता भौंक भौंक कर वह उन्हें दूर भगा देता था। ले वो उसे भौंक भौंक के उसे भगा देता था। बंजारा अपने कुत्ते की वफादारी से बहुत खुश था। उसे वो अपने कुत्ते से वो बहुत खुश था, वो ईमानदार था इसलिए। एक बार बंजारा व्यापार में व्यापार में मार खा गया, એટલે कुछ खोट हो गई होती। रुपयों को ज़रूरत रुपयों की ज़रूरत आ पड़ी। वह राधनपुर के एक सेठ के पास पहुंचा। उसने अपनी बात बताई। सेठ ने कहा सेठ ने कहा, रुपये तो मैं दूंगा, मगर आ, उसके बदले में तुम क्या गिरवी रखोगे? એટલે पहले तो गिरवी रखना, घर या कुछ भी का खेती हो, खेत हो, घर हो, वैसा गिरवी रखना पड़ता था। लेकिन आप क्या क्या रखोगे? लाखा बोला, सेठ जी मेरे पास फूटी कौड़ी भी नहीं है, मैंने व्यापार में सब कुछ खो दिया, ले कुछ खोट हो गई होती। मेरी जबान पर विश्वास रख रखे और मुझे रुपये दे दीजिए, मैं आपकी पूरी रकम सूद से समेत एक साल में चुका दूंगा। तो, तो सेठ बोला, कोई बात नहीं, तुम्हारे पास यह कुत्ता है तो तुम उसे ही यहाँ जमानत के रूप में में दे दो। जब तुम मेरे तुम सारे रुपये लौटा दोगे तब मैं कुत्ता तुम्हें वापस दे दूंगा। ले बोलते हैं कि तुम्हारे पास कुछ नहीं तो ये कुत्ता मेरे पास यहाँ छोड़ जाओ, बाद में आपके पास पैसे आए तो पैसे देकर उसे ले जाना। बंजारे को दुख तो बहुत हुआ अपने कुत्ते को देने में, मगर कोई चारा ही नहीं था। रुपये ले लेकर वह चला गया। कुछ दिन बीते। एक बार सेठ के यह वहाँ यहाँ चोरी हुई। कुत्ते ने चारों चोरों को पीछे पीछा किया। दूर जंगल में जाकर चोरों ने सारा माल सामान जमीन में गाड़ दिया और वहाँ से नौ दस दस ग्यारह हो गए। कुत्ता वहाँ से भौंक भौंक कर सेठ सेठ को बताने आया। ले दो तीन वहाँ और उसे कुत्ता छोड़ के गए थे वो बंजारा, तो उसके पास रहता था। ले कुछ दिन हुए तो किसके वो सेठ के घर कुछ चोर आए थे, तो वो चोर चोरी करके वो सामान है तो बहुत दूर लेके ज़मीन में वो गाड़ दिया। वो सब कुत्ता देख लिया तो वो भौंक भौंक कर सेठ के पास जाता है, बताने लगा कि लुटेरे ने आपकी दुकान तोड़कर माल सामान उठा ले गया है। सेठ तो हक्का बक्का ही रह गया। कुत्ता सेठ की धोती पकड़कर आगे खींचने लगा। सेठ ने कुत्ते के पीछे पीछे चलने लगे। जहाँ चोरों ने माल छिपाया था वहाँ जाकर कुत्ता अपने पैरों से मिट्टी खोदने लगा। थोड़ी खोदने पर सब सामान निकल आया। सेठ की खुशी का कोई पार ना। उसकी पूरी दुकान चोर चोरों ने चोरी कर दी थी और वो कुत्ता उसके उसको बुलाकर वहाँ जहाँ अपना सा जो चोरी जो पैसे वो सब ले गए थे वो वहाँ खो वो खड्डे में लग, डाल दिया था, वो सब उसने अपने पैरों से बाहर निकाला और देखा तो सेठ सेठ तो खुश हो गए बहुत, खुशी का कोई पार नहीं रहा। वह कुत्ते को प्रेम से थप थप थपाने लगा। कुत्ते की वफादारी पर वह मुग्ध हो गया, वो चुप हो गया। घर जाकर अब उसने एक चिट्ठी लिखकर कुत्ते के गले में पट्टे में बांधकर कहा, कुत्ता भाई, जाओ तुम अपने मालिक के लाखा बंजारे के पास, तुम मुक्त हो। कुत्ता खुश हो गया और अपने मालिक से मिलने के लिए जल, लिए जल्दी जल्दी भागने लगा। उसे तो वो खुश हो गया कि चलो, वो सेठ तो उस पर बहुत खुश हो गए। उसने बोला कि चल तुझे मैं छोड़ देता हूँ। तो उसने एक, वो एक चिट्ठी लिखता है और उसे छोड़ देता है कि जा तू अपने सेठ, अपने लाखा बंजारे के पास चला जा। इधर लाखा ने भी व्यापार में खूब रुपया कमाए। वह सेठ को उसकी रकम वापस करने के लिए उसी रास्ते में आ रहा था। उसने दूर से अपने कुत्ते को अपनी ओर देखा और आते हुआ देखा। वह नाराज हो गया। वो कुत्ते को देख के वो नाराज हो गया। सोचने लगा कि कुत्ते ने मेरी जबान काट ली है, उसने बेवफाई बे बेवफाई की है। जब मैं मैं सेठ को क्या मुंह दिखाऊंगा। देखिए ये तो भाग गया, मैं पैसे वापस करने तो वो बोला क्या कि कुत्ता तो भाग गया तो मैं क्या मुंह दिखाऊंगा। उसने आव देखा ना ताव, बस कुत्ते को माथे पर लाठी का प्रहार कर दिया। उसे देखकर उसने तो लाठी से मारना ही चलो। कुत्ता बेहोश होकर गिर पड़ा पड़ा। लाखा ने देखा कि कुत्ते के गले में एक चिट्ठी बंधी हुई। उसने उसे खोलकर पढ़ा, लाखा तुम्हें कुत्ते ने मुझे सूद समेत रुपये लौटा दिए हैं। अतः कुत्ते को मेरे कुत्ते को मैं मुक्त करता हूँ। उसने मेरे घर में चोरी किए गए माल सामान के को वापस दिलाया है। खुश होकर मैंने स्वयं उसे मुक्त किया है। लाखा ने तो चकित हो गया। वह चिल्लाने लगा, हाथ हाय यह मैंने क्या कर दिया, हाय रे मैंने क्या कर दिया। वह कुत्ते को शव को अपनी गोदी में शव लेके उसको वो मृत्यु हो गया, मर गया था। तो गोदी में गोदी में लेकर फूट फूट कर रोने लगा। लेकिन अब पछतावा हो क्या जब चिड़िया चुग गई खेत में। तो उसके बाद अब क्या करेगा, तो अब मर गया तो चिल्लाने से कुछ होता नहीं है। उसने उस वफादार कुत्ते की समाधि बनाई। देखो आज भी वो पाटन जिले में राधनपुर के तालाब के किनारे पर रख खड़ी है और उस कुत्ते की वफादारी की कथा संसार में सुनी रही सुनी रही है। तो स्टूडेंट आपने देखा ना, एक कुत्ता एक जानवर कितनी वफादार होते हैं।
तो ये हमारे इस यहाँ खत्म हुआ। तो अब उसके शब्दार्थ देखते हैं। समाधि मतलब स्मारक, वफादार एक स्वामी भक्त, बंजारा एक एक विच, विचरती जाति, पड़ाव यानी यात्रों में कुछ समय का ठहराव, ला, लादना यानी किसी के ऊपर ऊपर बहुत सी वस्तुएं रखना, लुटेरा એટલે लूटने वाला, मिश्री એટલે कि चीनी, लौटना वापस, मुग्ध એટલે आसक्त, मोहित એટલે सूद એટલે વ્યાધ, शब એટલે मृत, गोद એટલે आंचल। चलो मुहावरे के अर्थ देखते हैं। हृदय हिला देना, हृदय को द्रवित करना, नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना, मार खा जाना लेकिन नुकसान होना, हक्का बक्का होना, चकित हो जाना, फूटी कौड़ी न रहना, अंतित गरीब होना, आ देखा न ताव, बिना सोचे समझे, कोई चारा चारा ना होना, कोई उपाय ना होना, रास्ता ना होना, फूट फूट कर रोना, जोर जोर से रोना। तो कहावत है, जब पछताए हो क्या, जब चिड़िया चुग गई हो खेत, समय निकल जाने पर पछताने का क्या फायदा। तो उसका अभ्यास है। नीचे गए शब्दों के कहानी में जिस वाक्य में हुआ है वो वाक्य पढ़िए। समाधि, तो वो आपको ये वाक्य पढ़ना ही खाली उसमें। क्वेश्चन टू, एक प्रश्नों के उत्तर दीजिए। समाधि क्यों बनाई गई थी? क्योंकि उसको पछतावा हुआ था मारने के बाद, उस कुत्ते को मारने के बाद। आप इस कहानी को और कौन कौन से शीर्षक देना चाहते? एक वफादार कुत्ता, एक भी वही हो सकता है, वफादार जानवर। कुत्ते को वफादार प्राणी क्यों कहा गया है? क्योंकि कुत्ते जैसा कोई वो अपनी नाक से सूंघकर वो सबको पता लेकिन पता चल सकता है कि वो को किसने कुछ कैसा गलत काम किया इसलिए। बंजारे ने कुत्ते को आते देखकर कुछ सोचा होता तो क्या होता? तो वो कुत्ता मरता नहीं। सेठ ने कुत्ते को क्यों मुक्त कर दिया? सेठ ने कुत्ते को क्यों मुक्त कर दिया? क्योंकि उसने वो अपने चोरी का माल सब उसने बचा लिया चोरी, इसलिए वापस मिल गया इसलिए। शब्दों को शब्दकोश में क्रम में लिखिए, लेकिन जैसे हम क ख ग ऐसे आते हैं ना, वैसे इस तरह क्रम में गठन करने हैं। यदि आप होते तो क्या करते बताइए। तो कुत्ते को जब जब जमानत पर रखते, सेठ ने पैसे दिए, सेठ जी की वजह से आप होते, लेकिन आप कुत्ते को ऐसे करते, आपको वो सब लिखने हैं। पढ़ने हंस हंसिए और सही शब्द लिखिए। तो इसका राजा रानी ग्वाला गाने लेके ऐसे लिंग परिवर्तन उसका स्वाध्याय है।
એટલે कि आपको इस पे कहानी, एक नौकर द्वारा चोरी करना, सेठ का सभी नौकरों को पूछना, एक ऐसी एक स्टोरी है, तो उसकी ये स्टोरी आपको अपने आप बनानी है। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। रात को कुत्ता पड़ा की रखवाली कैसे करता था? तो वो वो चोर आया है तो उसे भौंक भौंक कर। सेठ ने बंजारे के साथ कौन कौन सी शर्त रखी थी कि आप पैसे जब वापस करो तब आप, आपका कुत्ता वा, कुत्ता वापस ले जाना ऐसा। सेठ ने कुत्ते को क्यों मुक्त कर दिया? क्योंकि उसने चोरी का माल अपना बचा लिया इसलिए। इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है कि हमें बिना सोचे कुछ का किस पे गुस्सा करना नहीं चाहिए, बिना सोचे कुछ काम करना चाहिए नहीं। नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित शब्द के लिंग परिवर्तन वाक्य फिर से किए। घोड़ा दौड़ रहा था, घोड़ी दौड़ रही है, तो सेठ ने कहा रुपए तो मैं दूंगा, तो सेठानी ने कहा, ऐसा लिख के पूरा वाक्य बनाने है। सेठानी ने कहा रुपये मैं दूंगी, ऐसा। बंजारे को बहुत दुख हुआ, बंजारन को बहुत दुख हुआ। ऊँट की तो ऊँटनी की पीठ सामान लदा रही है। मैदान में लड़का खेल रहा है तो मैदान में लड़की खेल रही है। लिंग आधारित शब्दों में जोड़े मिलाए और उनका वाक्य में प्रयोग किए। शिष्य, नागिन, ये सबका आपका वाक्य में प्रयोग करना है। जो जैसे कि गाय, પછી उसका बैल। वाक्य प्रयोग, गाय का दूध सेहत के लिए अच्छा है, तो बैल किसान का यानी कि गाय, तो शिष्य तो उसका दूसरा क्या होता है गुरु, तो दोनों ऐसे करके आपको दो वाक्य बनाने। संज्ञा, तो मैंने संज्ञा बोला था ना, किसी का नाम होता है, वस्तु का नाम होता है, कोई प्लेस का नाम होता है, वो संज्ञा होता है। तो स्टूडेंट ये हमारा ये चैप्टर थ्री यह हमारा कंप्लीट हुआ। तो आपको ये स्वाध्याय अभ्यास आपको वर्कबुक और नोटबुक में कंप्लीट करना है।